अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और यहाँ पे मैं छत पे आई हुई थी पौधों को पानी लगाने के लिए, और इतने मुरझा से गए हैं ना, सर्दी इतनी इन दिनों में पड़ी है ना, और शुक्र है कि दो तीन दिन से मौसम कुछ बेहतर हुआ है और सर्दी थोड़ी सी कम हुई है। धूप भी काफ़ी अच्छी निकल रही है दो तीन दिन से। नाश्ता वगैरह करके फ्री हुई थी तो फिर मैं छत पे आई हुई थी। तो मुझे ना पौधों को देखते ही होता है कि बस मैं इनको ना आई तो हुई हूँ तो पानी ही लगा लूँ। और जो लोग मेरे चैनल पे फ़र्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर भी आपने ज़रूर करना है, और आखिर तक आपने मेरी वीडियो को देखना है। अच्छा तो मैं बता रही थी ये जो हमारा एलोवेरा का पौधा है ना, ये देखिए कितनी अच्छी हमारी एलोवेरा हुई हुई है, लेकिन इतने वो इसमें ना पॉट भी इसका चेंज होने वाला है, और वो जो आगे दूसरे पॉट में लगी हुई है ना वो पता नहीं क्यों इस तरह की हो गई है, वो तो ज़्यादा ही ख़राब लग रही है। तो बस फिर ऊपर पौधों को पानी देने के बाद मैं नीचे आ गई थी, और ये किचन के बाहर जो मैंने प्लांट रखा हुआ है ना, अब मैं इसको पानी दे रही थी। देखिए कितना मुरझा सा गया है, ये भी टुंड मुंड सा हो गया है। <laughs> और ये जो थैला पड़ा हुआ है ना इसमें वो गन्ने हैं, ये हस्बैंड लेके आए थे, उनके दोस्त ने दिए थे। तो आजकल कौन खाता है गन्ने, खाए नहीं जाते, तो बस ऐसे ही पड़े हुए देखेंगे, इनका जूस बनवाएंगे। और आज ही मैं किचन में ये क्लीनिंग करने लगी थी चूल्हे की, और डीप क्लीनिंग करनी है, सारा कुछ इसके सारे वो पार्ट्स उतार के ना तो फिर इसको क्लीन करना है। और बहुत अच्छा सा एक मैं लिक्विड सा तैयार करूँगी आपके सामने, तो उससे हम चूल्हा साफ़ करेंगे। देखिए कितना ख़राब हुआ हुआ है, कितना गंदा हो गया है। तो एक ना एक्स्ट्रा बाउल ले लेना, उसके अंदर ना पानी डालेंगे, और पूरी बॉटल मैंने पानी की डाल दी थी, और वन टीस्पून इसमें ना बेकिंग सोडा डालेंगे, और पाँच से छः टेबल स्पून ना सिरका डालेंगे। और ये मैक्स लिक्विड है, कोई सा भी आपके पास डिश वॉश लिक्विड है ना आप वो डाल सकते हैं। तो टू टेबल स्पून ना मैंने इसके अंदर ये डाल दिया है। इससे हमारे चूल्हे की जो क्लीनिंग है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त होगी। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर ना ये जितने भी छोटे छोटे पार्ट्स हैं ना ये डाल देंगे, और आधे घंटे के लिए इसको मैं छोड़ दूँगी ताकि सारी जो मैल कुचैल है ना वो अच्छी तरह से ना इसके ऊपर से सॉफ्ट हो जाएगी, तो फिर आराम से उतर जाएगी। और छोटा जो सबसे छोटे चूल्हे का स्टैंड है वो भी डाल दिए इसके अंदर। और इसी तरह से ना हम बॉटल में भी तैयार करेंगे ये लिक्विड। तो कोई भी एक्स्ट्रा बॉटल जो घर में हो ना वो ले लें, और उसमें सिरका डालेंगे पाँच छः टेबल स्पून, और साथ में बेकिंग सोडा, सेम वही रेशो के साथ हम बनाएंगे, और two tablespoon liquid max डाल दिए, और इसको ना अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
और ये ऑल पर्पज़ क्लीनर है, आप इसके साथ किसी भी चीज़ की क्लीनिंग कर सकते हैं, चाहे वो चूल्हा हो या कुछ भी हो ना, बहुत अच्छी इससे सफाई होती है। तो पहले ना मैं एक खुश्क कपड़े के साथ ना चूल्हे को साफ़ कर लूँगी ताकि इसके ऊपर जो भी वो कचरा वगैरह है ना वो उतर जाए और फिर हम लिक्विड डालेंगे। अच्छा, जब इसको मैंने हिलाया ना ये बोतल वाले लिक्विड को, तो वो ख़ुद से ही सारा लिक्विड निकलता जा रहा था। हालांकि मैंने वो शावर का प्रेस बटन नहीं था दबाया, फिर भी निकलता जा रहा था। वो रिएक्शन होता है ना बेकिंग सोडा और सिरका का। तो इस तरह से ये चूल्हे के पीछे वाली साइड पे भी जहाँ पे चिकनाई वगैरह गिरती है ना, तो उधर भी मैंने ये स्प्रे कर दिया है। और इस तरह से ये जो बड़े चूल्हों के स्टैंड है ना, इनको भी स्प्रे करके रख देंगे। तो इसको मैं थोड़ी देर के लिए छोड़ूंगी, तब तक मैं कोई और काम कर लूँगी अपना। और ये काम ना मैं रात के टाइम करती हूँ क्योंकि खाना वगैरह खा के सब फ्री हो चुके थे, दूध वगैरह भी पी लिया था, तो इस टाइम पे मैं करती हूँ ताकि आराम से ना चूल्हे का काम हो जाए, चाहे जितना भी टाइम लगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें ड्राई होने पे भी टाइम लगता है। अच्छा, पहले तो मैंने चूल्हे के ऊपर सारा स्प्रे कर दिया था ना लिक्विड, लेकिन ये जो ज़्यादा गंदी जगह है ना, यहाँ पे बेकिंग सोडा जो है ना वो वैसे भी इसके ऊपर छिड़केंगे ताकि और ज़्यादा अच्छी तरह से ना ये साफ़ हो जाए। और एक एक्स्ट्रा टूथब्रश जो होता है ना उसके साथ ना इसको फैला लेंगे अच्छी तरह से। तो फिर आधे घंटे के बाद ना मैंने इसको इस तरह स्कॉच ब्राइट के साथ और इसके ब्रश के साथ ना इसको स्क्रब किया है, तो अच्छी तरह से ना ये सारे जितने भी इसके ऊपर लगे हुए थे स्टेन, तो वो आराम से उतरते जा रहे थे और इतने वो सॉफ्ट हो गए थे ना कि ज़रा सा भी मैं उसको स्क्रब कर रही थी ना तो फ़ौरन ही उतरते जा रहे थे। और देखिए कितना साफ़ होता जा रहा है। और ये ब्रश की वजह से और ज़्यादा आसान हो गया था कि जहाँ पे ये स्कॉच ब्राइट नहीं पहुँच रहा था वहाँ पे ब्रश पहुँच के तो साफ़ कर रहा था। और अब ना एक खुश्क कपड़ा लेके ना उसके साथ इसको साफ़ करेंगे, खुश्क कपड़ा लेंगे और फिर इसको ना मैं दो एक दो बार वॉश करके ना तो मैंने और भी इसको कर लिया था साफ़। और ये ब्रश बहुत काम का है। अब मैं सारे पार्ट्स को ना ब्रश के साथ ही साफ़ करूँगी। और इसी लिक्विड के साथ ना आप घर में बाकी की भी चीज़ों की क्लीनिंग कर सकते हैं, जैसे कि जो टेबल होते हैं उनके जो गिलास और आईना भी साफ़ कर सकते हैं इसके साथ, और दीवारों पे भी इसको लगा सकते हैं। पेंट इससे साफ़ हो जाता है। <laughs> पेंट नहीं, पेंट के ऊपर जो स्टेन लग जाते हैं ना, या बच्चे हाथ लगा देते हैं या कुछ लिख देते हैं तो वो भी ना इससे साफ़ हो जाते हैं। और ये देखिए ये कितनी अच्छी तरह से ना ये सारे पार्ट से साफ़ हो रहे हैं, आप ख़ुद भी देख सकते हैं। और जब आप ये बनाकर लिक्विड यूज़ करेंगे ना तो तभी आपको पता चलेगा कितना अच्छा ये लिक्विड है। और ये जो चूल्हे के नीचे वाली जगह होती है ना, वहाँ पे भी चिकनाई गिर जाती है। तो जब हम पराठे वगैरह बनाते हैं या को, कोई भी कुकिंग कर रहे होते हैं ना, तो इसको भी मैं चूल्हे को हटा के ना तो इस तरह देखे साफ़ कर रही हूँ। और कितना अच्छा ये मार्बल साफ़ हो गया ना। और लगा के ना कुछ देर छोड़ेंगे तभी वो अच्छी तरह से साफ़ होंगे। और ये मैं सैटरडे की रात को वीडियो बना रही हूँ, तो सुबह संडे है तो बच्चों को भी छुट्टी है, इसलिए मुझे कोई भी टेंशन नहीं थी, मैं आराम से अपना काम कर रही थी। क्योंकि कल मुझे वॉशिंग मशीन लगाकर कपड़े भी धोने थे और किचन और कुकिंग के भी बहुत काम थे। ये देखिए मैं दीवार के ऊपर से ना आपको हटा कर दिखा रही हूँ, जितने स्टेन लगे हुए हैं ना, ऐसे स्प्रे करके तो कपड़े के साथ साफ़ किया, आराम से साफ़ हो गया। और अब एक ड्राई कपड़े के साथ ना, साफ़ कपड़े के साथ चूल्हे के साफ़ कर लेंगे और सारे पार्ट्स को वैसे ही लगाकर सेट कर लेंगे। ये मेरा दो दिन का व्लॉग है और ये मैंने चूल्हे की डीप क्लीनिंग की है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ना मेरी इस वीडियो से ना ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। और जाइएगा नहीं, अभी वीडियो बाकी है, आपने आखिर तक देखनी है। और अभी तक लाइक नहीं की तो लाइक कर लें। ये चूल्हे देखने में जितने अच्छे लगते हैं ना, इनकी सफाई भी उतनी ही मुश्किल होती है। लाइट वेट तो होते हैं कि इजीली इनको एक जगह से दूसरी जगह पे कर सकते हैं, लेकिन ना सफाई बहुत मुश्किल होती है कि एक एक पार्ट को उठाकर तो फिर अच्छी तरह से क्लीन करके रखना। इसका बेहतर तरीका यही है कि जब भी कोई चीज़ बॉयल होना फ़ौरन ही उसको साफ़ कर लिया जाए, क्योंकि अगर ये इसको ना साफ़ करें ना तो बार बार यूज़ भी करते जाएं तो वो ना उसके ऊपर जो निशान पड़े होते हैं ना वो और ज़्यादा गहरे हो जाते हैं। और ये देखिए मैं बाकी चूल्हे को उस साइड पे करके ना, और ये कैबिनेट भी जो है ना वो पास ही पड़ा हुआ है, उसको भी मैं साफ़ कर रही थी कि इसके ऊपर भी ना चिकनाई थोड़ी बहुत लग जाती है। और इसमें मैंने अपने सारे मसाला बॉक्स रखे हुए हैं और जितनी भी कुकिंग की चीज़ें हैं, इतनी इतनी मैल कुचैल साफ़ कर दी है इस क्लीनर ने। अच्छा, पहले मैं जब ये अपना चूल्हा साफ़ करती थी ना तो सिरका डाल के बेकिंग सोडा डाल देती थी, लेकिन ना ये जो मैक्स वाला लिक्विड है ना ये डाल के तो बहुत ही अच्छा क्लीनर बन जाता है। और इसी क्लीनर के साथ ना आप माइक्रोवेव ओवन भी, जूसर ब्लेंडर की मशीन भी साफ़ कर सकते हैं इसके साथ, और सैंडविच मशीन भी कर सकते हैं। बहुत जल्दी और अच्छी तरह से साफ़ हो जाएंगे। तो ये देखें ज़रा, यहाँ से भी मैं इसकी ना सफाई कर रही थी।
उसी कपड़े के साथ। बस जी, इसके बाद एक खुश्क कपड़ा ले लेंगे साफ़, और उसके साथ इसको ना एक बार फिर से साफ़ कर लेंगे। और देखिए कितने अच्छे ये कैबिनेट्स के जो डोर हैं ये भी कितने शाइनी से हो गए हैं ना। और ये नेक्स्ट डे सुबह का टाइम था और अभी मैं किचन में आई ही थी, तो मैंने कहा कि चूल्हे के सारे पार्ट्स सेट कर लूँ, फिर नाश्ता बनाना है। और ये ब्लाइंड रोलर का ना ये नीचे वाला पार्ट जो वाइट सा है ये भी मैंने उसी से साफ़ किया है, बहुत ही अच्छा ये भी नीट हो गया है। और ये देखिए अब चूल्हे की फ्लेम भी कितनी अच्छी निकल रही है, तीनों साइड पे बहुत अच्छी आ रही है। तो मैं ये नाश्ते के लिए ना रोटियां बना रही थी, जिसने जैसी भी खानी थी, किसी ने पराठा खाना है, किसी ने ये देसी घी लगाकर, और जो मेरा छोटा बेटा है ना वो तो दूसरे घी वाली रोटी खाता है, बनास्पति घी वाली। बस अब मुझे टेंशन लगी हुई थी कि फ़टाफट से ना नाश्ते से फ्री होके तो छत पे जाके वॉशिंग मशीन लगा लें, ताकि जल्दी जल्दी से ना कपड़े भी धुल जाएं। आज है भी संडे, बच्चे भी घर थे। बस अभी इनको साथ लगाऊंगी और इनकी हेल्प से ना फटाफट से कपड़े धो लेंगे शाम होने से पहले पहले ही। और ये दो काम करके मैं बहुत ही थक गई थी कि पहले तो चूल्हे की इतनी डीप क्लीनिंग थी रात को, और फिर सुबह को जब ये मशीन भी लगा ली है तो उसकी वजह से भी ना मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी। फिर मुझे पैनाडोल <laughs> लेनी पड़ी। कपड़े भी ना काफ़ी ज़्यादा इकट्ठे हो गए थे धोने वाले। वैसे तो मैं नीचे ऑटोमेटिक मशीन में लगा लेती हूँ एक हफ़्ता या दस दिन के बाद, लेकिन अब बहुत ज़्यादा हुए तो काफ़ी देर से धोए नहीं थे ना, तो इसलिए फिर मैंने कहा ये ये दूसरी मैनुअल मशीन ही लगाएंगे, उसी में ही ये धुलेंगे, वरना ऑटोमेटिक में तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है कि एक जो चक्कर है उसका वो फोर्टी या फोर्टी फाइव मिनट्स का होता है, तो उसमें फिर डाल के तो बैठे रहो, उससे जल्दी ना ये मैनुअल वाली मशीन में कपड़े धुल जाते हैं और ज़्यादा अच्छी तरह से नीट भी होते हैं। और कपड़े इतने ज़्यादा थे कि दो बार इसको मशीन को लगाना पड़ा, दो बार सर्फ डाल के ना तो फिर कपड़े धुले हैं। पिछले वीक में इतनी ज़्यादा सर्दी पड़ी है ना कि धूप भी नहीं थी निकलती, बादल भी इतने ज़्यादा रहते थे, तो फिर कोई भी काम करने को ना दिल ही नहीं चाहता था। तो फिर अब मौसम जैसे ही सेट हुआ है ना दो तीन दिन से, तो मैं यही सोच रही थी कि बस अब ना एक बार कपड़े धुल जाएँ ना फिर काफ़ी दिन निकल जाएंगे, इतनी जल्दी हमारे कपड़े नहीं होते क्योंकि चार लोग तो हम हैं फैमिली में, तो वो इतने ज़्यादा नहीं होते कपड़े बस। फिर मैं आसानी से आसानी के लिए ना ये स्पिनर के अंदर जब कपड़े डालते हैं मशीन में से निकाल के डायरेक्ट मैं इसमें डाल देती हूँ ड्रायर में, तो फिर पाइप लगा के ना तो उसका सर्फ निकल जाता है। फिर उसको ना टब में एक बार करके तो फिर स्पिन कर लेते हैं और बस इस तरह ना कपड़े आसानी से धुल जाते हैं।
संडे था और बस ना ज़्यादा पकाने की भी टेंशन नहीं थी, एक ही बार फ्री होके ना सारे कपड़े जब धुल जाएंगे तो फिर खाने की तरफ हो जाएंगे। और अब जब लगानी होगी ना तो वो नीचे वाली ही वॉशिंग मशीन लगाएंगे ऑटोमेटिक। और बस आज ना ये बहुत बड़ी टेंशन दूर हो जाएगी कि हमारे कपड़े धुल जाएंगे तो कुछ दिन ना सुख मिल जाएगा। <laughs> वरना बस ये ना कपड़ों की लगी जाती है कि अभी वॉश होने वाले पड़े हैं, फिर ज़रूरत पड़ जाती है किसी ना किसी कपड़े की तो वो फिर। और सर्दियों में इस तरह का व्लॉग शेयर करने का ना बहुत मसला होता है, इतनी सर्दी लगती है और पानी वाले काम करने पड़ते हैं और साथ साथ फिर वीडियो भी बनानी पड़ती है, बहुत मसला हो जाता है। तो बस यहाँ तक था मेरा आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा आज का ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। और मैं आपको मिलूँगी किसी और नेक्स्ट अच्छे से व्लॉग के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।